वेजक तोमी यानिक ही पूरुष नस्भन्धी क्या इससे सेक्सपाउर कम हो जाती है या इससे जो सेक्स डिजायर है वो कम हो जाती है आज हम इसी के बारे में डिसकस करेगे तो नमस्कार दोस्तों मिन नाम ड।ड़ सचीन तोमर है और मैं दिल्ली में प्राक्टिस करता हूं और इसके साथ मैं online consultation भी करता हूँ यदि आपको कोई भी sexual problem है तो आप बे हिचक होकर अपने भाई से बात कर सकते हैं और हाँ आप मुझे WhatsApp के थुरू भी मुझे से बात कर सकते हो अबना कोई voice message है वो मुझे बे सकते हो कोई question है आपके mind में वो मुझे सकते हो चलिए बढ़त जाता है जिससे जो सीमन है जो सुकुराणू है वे यूरा तरब में ना जा पाए बस ये काम है वो छोटा सा minor cut होता है पेशेंट को पता भी निजलता आदे गंटे का ये प्रोचेजर होता है ठीक है ना इसमें कोई pain होता है ना इसमें कोई दर्ड होता है अब बात करेगे इसके फादेगे इसके बहुत फादे बहुत फादे का मыт partnership यद्धी आपको कंडोम नहीं लगाना पड़ेगा बहुत सी हमारी patient है वी कहते सर हमें कंडोम नहीं लगाना पसंद है वे वेजक्टों मी कराते हैं और बहुत सी patient है जिन्हों ने वेजक्टों मी करा चुके ऐसा नहीं है, सैकिंड है कि आपकी जो वाइफ है, आपकी पार्टनर है, उसको बरत कंट्रोल पिल यानि कि गरब निरोधा गोली नहीं खानी पर रड़ेगी, क्योंकि गरब निरोधा गोली के भी बहुत साइड इफेक्ट है, मैं सब को मना कि मैकसिम जो पेशेंट उन्हों को जा पास कितने पेशेंट है, जिन्होंने वैजक्टों में करा चुके हैं, और वे कहते हैं, सर हमें कोई दिक्कत नहीं हुई है, बाद में दिक्कत होती है, लेकिन जब कराने के बाद कोई दिक्कत नहीं होती है, एक एज के बाद तो नूरमल हो होता है, लेकिन यंग एज में उएदि आप कराते हो, तो आपको कोई भी, मतलब देखिए, sex power का, या sex desire का, wedge economy से कोई लेना देना नहीं है, ये क्या है, सिरिफ sperm को यूडित्रा में जाने से रोकना है, बस तो इससे क्या hormone change होते हैं, नहीं, कोई hormone change नहीं होते हैं, testosterone hormone level कम होता है बिलुकुल नहीं होता है लोगों में इतनी गलत फहिमिया है बहुत जादे गलत फहिमिया देखिए यदि आपके जो बच्चे हो चुके हैं और आप चाहते होगी मुझे बच्चा नहीं करना तो सबसे best है आप और हाँ हमारे हाँ एक और धांड़ना है कि महिला की नस्बंदी कराई जाएं मैं कहते हो महिला की नस्बंदी के जगे पुरुस नस्बंदी जादे benefit है ठीक है ना क्योंग इसमें कोई दर्ध नहीं है कोई टांगा नहीं लगता है कोई problem नहीं होती है कोई इसमें सेक्स को इंजोई कर पाओगे, आपकी जो पार्टर है, जिसको डेली गोली खानी पड़ रही है, उस गोली से पीचा छूट जाएगा, तो कितनी अच्छी बात है, तो ऐसा बिलकुल नहीं है, आप बे फिकर होकर, बे हीचक होकर, वैजक्टोमी करा सकते हो, ठीक है ना, वो हमारी समाज में एक संदेश भी जाएगा, यदि आप करा रहे हो, और सबसे बड़ी बात है, लोग कराते तो हैं, बहुत बार ऐसा होता है कि पीचेंट करा लेता है, लेकिन वो किसी को बताता नहीं, ऐसा नहीं है, यदि आप करा रहे हो, तो इसको थोड़ा अवेर्नेस कर करा हूँ, और वैसे मैं अपने पीचेंट को भोद बोलता हूँ, कि यदि आपको बच्चे नहीं चाहिए, आप वैजक्टोमी करा लो, ठीक है ना, किसी भी गोवर्मेंट होस्पिटल में जाकर, और सबसे बड़ी बात है, आधकल गोवर्मेंट कुछ पैसा भी देती है, तो वो बात अलग है, लेकिन मैं अपने पीचेंट को जरूर कहता हूँ, और जब ये पीचेंट कराते हैं, देखिए, ये मैं अपनी प्रैक्टिकल नोलिज आपको दे रहा हूँ, कोई सुनी-सुनाई बात मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, जब पीचेंट कहते हैं, सर बिल्गुल मैं बिल्गुल ठीक हो गया, मुझे कोई दर्द नहीं हुआ, कोई प्रोब्लम नहीं हुई, और नहीं मेरी सेक्स पावर में कमी आई, और नहीं मुझे कोई दिक्का दे, तो इसलिए आपको कोई घबराने वाली बात नहीं है, अब एक कहते हैं कि इसके साइड side effect, side effect as such, कोई side effect इसके है नहीं, ठीक है न, तो side effect तो मैं इसको कुछ कहने सकता है कि कोई side effect इसके है, या मैंने आज तक सुना है side effect किसी patient के जबाने, या मैंने कहीं पढ़ा है, कहीं research में आया है, तो side effect तो कुछ है नहीं है इसका, इसके फायदे ही फायदे हैं, तो आप ब आपको समझ में आ गया हुआ कि पुरुष नश्बंदी से सेक्स पावर कम बिलकुल नहीं होती नहीं सेक्स डिजाइर कम होती है थेंक यू वेरी मच